नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी ने जारी किया परीक्षा का संशोधित कैलेंडर। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने परीक्षाओं का संशोधित कैलेंडर जारी कर दिया है। Jharkhand नगरपालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का परिणाम अगस्त के दूसरे सप्ताह में, जबकि Jharkhand औद्योगिक प्रशिक्षण सेवा के विभिन्न व्यवसायों में प्रशिक्षण अधिकारी प्रतियोगिता परीक्षा का परिणाम अगस्त के अंतिम सप्ताह में जारी किया जाएगा। वहीं इंटरमीडिएट और स्नातक स्तर के Jharkhand प्रारंभिक विद्यालय प्रशिक्षित सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा समाप्त हो चुकी है। मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है, इसलिए कोर्ट के आदेश पर परिणाम का प्रकाशन किया जाएगा। वहीं Jharkhand महिला पर्यवेक्षिका प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का आयोजन अगस्त के अंतिम सप्ताह में होगा, जबकि परीक्षा फल अक्टूबर के दूसरे सप्ताह में प्रकाशित होगा। वहीं मैट्रिक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा सितंबर के पहले सप्ताह में होगी और इसके परिणाम अक्टूबर के दूसरे सप्ताह में जारी किए जाएंगे। वहीं Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा सितंबर के अंतिम सप्ताह में होगी और रिजल्ट अक्टूबर के अंतिम सप्ताह में आएगा। Jharkhand पारा मेडिकल संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा अक्टूबर के पहले सप्ताह में होगी और परिणाम नवंबर के अंतिम सप्ताह में आएंगे। वहीं Jharkhand उत्पाद सिपाही और Jharkhand आरक्षी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए इस महीने से दक्षता परीक्षा होनी है, इसके बाद लिखित परीक्षा होगी। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का सर्वर का जल्द होगा समाधान, कल्पना सोरेन। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के सफल क्रियान्वयन को लेकर सरकार गंभीर है। इस योजना को लेकर मंगलवार को गिरिडीह जिले के पंचायत सचिवालय तेलोडीह में आयोजित शिविर में गांडेय विधायक कल्पना सोरेन पहुंची। उनके साथ गिरिडीह सदर विधायक सुदिव्य कुमार सोनू, जेएमएम जिला अध्यक्ष संजय सिंह, युवा उपाध्यक्ष फरदीन अहमद भी मौजूद थे। कार्यक्रम में तेलोडीह मुखिया शब्बीर आलम और पूर्व मुखिया रिजवान खातून ने विधायक कल्पना सोरेन का स्वागत किया। इस अवसर पर विधायक कल्पना सोरेन ने शिविर में आए लोगों से बातचीत करते हुए उनकी परेशानियों को समझी और सीएससी के सभी ऑपरेटर को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। सर्वर की समस्या पर कल्पना सोरेन ने कहा है कि इस समस्या से मुख्यमंत्री Hemant Soren को अवगत करा दिया गया है। आशा है कि आज शाम तक सर्वर की समस्या को दूर कर लिया जाएगा। Jharkhand में ईडी सीबीआई की कार्रवाई के खिलाफ कानूनी कवच। Jharkhand सरकार ईडी सीबीआई की कार्रवाई के खिलाफ कानूनी कवच बनाने की तैयारी में है। इससे जुड़े प्रस्ताव पर बुधवार को राज्य कैबिनेट की बैठक में मुहर लग सकती है। बैठक में सरकार Jharkhand कार्यपालिका नियमावली 2000 में एक और संशोधन के प्रस्ताव को मंजूरी दे सकती है। संविधान के अनुच्छेद एक सौ छियासठ के अनुसार राज्य सरकार के सारे कार्य राज्यपाल के नाम पर होते हैं। संविधान का यह प्रावधान राज्य को अलग अलग विभागों के अंतर्गत कार्य बंटवारे तथा कार्य के निष्पादन के लिए सक्षम प्राधिकार तय करने की शक्ति देता है। इसी उद्देश्य से Jharkhand कार्यपालिका नियमावली 2000 बनाई गई है, जिसे राज्य सरकार की ओर से समय समय पर संशोधित किया जाता रहा है। सूत्रों की माने तो प्रस्तावित संशोधन इसलिए महत्वपूर्ण माना जा रहा है, इसके जरिए राज्य सरकार ईडी और सीबीआई जैसी एजेंसियों की गतिविधियों को एक हद तक नियंत्रित कर सकेगी।
Jharkhand के सत्रह जिलों में आज भारी बारिश का अलर्ट। रांची समेत Jharkhand में मानसून सक्रिय रहने से बारिश जारी है। बुधवार को राज्य के सत्रह जिलों में भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। सात जिलों रांची, खूंटी, सिमडेगा, गुमला, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां के लिए जहां ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है, वहीं दस जिलों पलामू, गढ़वा, चतरा, लातेहार, लोहरदगा, धनबाद, गिरिडीह, बोकारो, रामगढ़ और हजारीबाग के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने कहा है कि पश्चिम बंगाल के गांगेय क्षेत्र से लेकर समीप के बांग्लादेश के ऊपर एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना है। इसके प्रभाव से Jharkhand में बारिश के आसार हैं। Jharkhand में प्रति व्यक्ति आय राष्ट्रीय आय से कम। भारत के कई राज्यों के तय खर्च में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। 2023 के मुकाबले 2024 में इसमें 14 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई। राज्यों द्वारा पेंशन, ब्याज और प्रशासनिक सेवा से जुड़े खर्चों को तय खर्च कहा जाता है। 2023 में 12.2 लाख करोड़ रुपए तय खर्च में गए, जो 2024 में बढ़कर 13.5 लाख करोड़ रुपए हो गया। इसमें भी Jharkhand, बिहार, पंजाब, यूपी, पश्चिम बंगाल और राजस्थान जैसे राज्यों में सकल घरेलू उत्पाद के मुकाबले तय खर्च राष्ट्रीय औसत से अधिक है, जबकि इन राज्यों में प्रति व्यक्ति आय राष्ट्रीय औसत से कम है। बता दें, वित्तीय वर्ष 2024-25 के आम बजट समीक्षा में भारतीय स्टेट बैंक ने तय खर्च को लेकर चिंता जताई है। उत्पाद सिपाही बहाली की तैयारी की समीक्षा। उत्पाद विभाग के सिपाहियों की बहाली की तैयारी की समीक्षा सोमवार को एडीजी मुख्यालय आर के मलिक ने की है। एडीजी मुख्यालय ने बताया है कि शारीरिक दक्षता की जांच के लिए सात केंद्र बनाए गए हैं, जहां पाँच लाख अभ्यर्थी की दक्षता की जांच होगी। उन्होंने बताया है कि उत्पाद विभाग के सिपाहियों की शारीरिक दक्षता परीक्षा 20 अगस्त से संभावित है। परीक्षा को सफल बनाने के लिए सभी केंद्रों पर वीडियोग्राफी, सीसीटीवी कैमरा और मेडिकल टीम की व्यवस्था की गई है। सख्त अनुशासन में कदाचार मुक्त परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। बैठक में डीआईजी कार्मिक नौशाद आलम, जेएसएससी और उत्पाद विभाग के अधिकारी, टाइमिंग टेक्नोलॉजी के अभियंता, सभी परीक्षा केंद्र के नामित अध्यक्ष व सदस्य उपस्थित थे। Jharkhand के 10 जिलों में बढ़ी सड़क दुर्घटनाएँ। राज्य के 10 जिलों में सड़क दुर्घटनाएँ बढ़ी है। मंगलवार को सड़क सुरक्षा की समीक्षा के दौरान ये बातें सामने आई है। मंगलवार को पुलिस मुख्यालय के एडीजी अभियान संजय आनंद लाटकर ने राज्य भर की सड़क सुरक्षा की समीक्षा की है। समीक्षा के दौरान यह बात सामने आई है कि रांची, गुमला, खूंटी, चाईबासा, जमशेदपुर, गढ़वा, रामगढ़, पाकुड़, जामताड़ा और चतरा में सड़क दुर्घटनाओं में बढ़ोतरी हुई है। समीक्षा बैठक में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी रेंज आईजी, क्षेत्रीय डीआईजी, जिलों के एसपी, परिवहन विभाग के अधिकारी भी मौजूद थे। आदिवासी महोत्सव में दिखेगी सूबे की संस्कृति। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने विश्व आदिवासी दिवस के अवसर पर रांची के बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान में आयोजित होने वाले मुख्य समारोह की तैयारियों की समीक्षा की है। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि आगामी 9 और 10 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस के अवसर पर Jharkhand आदिवासी महोत्सव पूरी गरिमा और भव्यता के साथ मनाया जाए। उन्होंने कहा है कि महोत्सव में राज्य की संस्कृति दिखे, ऐसा आयोजन किया जाए। वहीं सांस्कृतिक समारोह स्थल में आने वाले लोगों के बैठने की पूरी व्यवस्था हो, साज सज्जा व भव्यता में कोई कमी नहीं रहे, इसके लिए पूरी तैयारी कर एक बेहतर प्लानिंग के साथ करें। बैठक में मुख्यमंत्री के अपर मुख्य सचिव अविनाश कुमार भी उपस्थित थे। पलामू में पटवन के दौरान करंट से पिता पुत्र की मौत। पलामू के पांकी थाना क्षेत्र के हुरलौंग गांव में मंगलवार की सुबह किसान पिता पुत्र की बिजली के करंट से मौत हो गई है। पुलिस ने परिजनों का फर्द बयान दर्ज कर दोनों शवों को पोस्टमार्टम के बाद परिजनों को सौंप दिया है। इधर बिजली आपूर्ति कंपनी के कार्यपालक अभियंता एस एन चौधरी ने बताया है कि दोनों की मौत चाइनीज तार के सहारे मोटर पंप का प्रयोग करने के क्रम में करंट लगने से हुई है। मृतक के परिजन वीरेंद्र चंद्रवंशी ने बताया कि पचपन वर्षीय किसान नागेंद्र चंद्रवंशी और तैंतीस वर्षीय उनका पुत्र अविनाश वर्मा उर्फ पिंटू चंद्रवंशी मंगलवार की सुबह धान का बिचड़ा उखाड़ने के लिए मोटर पंप से पटवन कर रहे थे। इसी क्रम में पिता को करंट लग गई। पिता को बचाने के प्रयास में पुत्र भी करंट के चपेट में आ गया है। पाँच सितंबर से Jharkhand महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट लीग का आयोजन। Jharkhand राज्य क्रिकेट एसोसिएशन और डब्ल्यूसीए जमशेदपुर के बीच Jharkhand में घरेलू महिला टी ट्वेंटी लीग आयोजन करने के लिए एमओयू हुई है। मंगलवार को एमओयू के बाद जानकारी दी गई है कि पाँच सितंबर से पंद्रह सितंबर 2024 तक रांची की जेएससीए इंटरनेशनल स्टेडियम कॉम्प्लेक्स में महिला टी ट्वेंटी टूर्नामेंट का आयोजन किया जाएगा। Jharkhand की महिला खिलाड़ियों को स्थानीय प्रतिभा दिखाने और प्रतिस्पर्धी क्रिकेट को बढ़ावा देने के लिए पाँच टीमों में विभाजित किया जाएगा। वहीं टूर्नामेंट के दौरान कुल मिलाकर तेरह मैच खेले जाएंगे। Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की तकनीकी समस्याओं को जल्द करे दूर मुख्यमंत्री। cm Hemant Soren ने Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना में आ रही तकनीकी समस्याओं को लेकर वरीय पदाधिकारियों, उपायुक्तों और सीएससी के वरीय पदाधिकारियों के साथ बैठक की। उन्होंने कहा कि इस योजना का लाभ लेने में लाभुक दीदी बहनों को आ रही कठिनाइयों को जल्द से जल्द दूर करें ताकि किसी भी जरूरतमंद को लाभ लेने में परेशानी का सामना नहीं करना पड़े। विभाग जल्द दिशा निर्देश जारी करे। सर्वर डाउन समेत अन्य तकनीकी कारणों से महिलाओं को परेशानियों को सामना करना पड़ रहा है और वे निराश होकर बैरग घर लौटने पर मजबूर हैं। Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के लिए आयोजित विशेष कैंप में लाभुकों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। Hemant Soren सरकार की महत्वाकांक्षी योजना का लाभ लेने के लिए महिलाओं का हुजूम कैंप में उमड़ रहा है, लेकिन पोर्टल में तकनीकी समस्याओं के कारण महिला लाभुक आवेदन नहीं कर पा रही है। उच्च शिक्षा में बाधा नहीं बनेगी दिव्यांगता, चंपई सोरेन। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री सह उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग के मंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि रांची में दिव्यांगजनों के लिए स्थापित होने वाला पूर्वी क्षेत्र का पहला राज्य विश्वविद्यालय शारीरिक एवं मानसिक अक्षमता वाले युवाओं के लिए वरदान साबित होगा।
इस विश्वविद्यालय की स्थापना होने से उनकी शारीरिक कमी उच्च शिक्षा में बाधक नहीं बनेगी। मंत्री मंगलवार को दिव्यांगजनों के लिए स्थापित होने वाले राज्य विश्वविद्यालय के विजन, विधेयक आदि तैयार करने को लेकर आयोजित कार्यशाला को संबोधित कर रहे थे। इस अवसर पर उन्होंने कहा है कि इस विश्वविद्यालय में दूसरे राज्यों के दिव्यांगजन भी पढ़ाई कर सकेंगे। चंपई ने कहा है कि राज्य सरकार दिव्यांग साथियों को शिक्षा के माध्यम से आत्मनिर्भर बनाने हेतु कृत संकल्पित है। क्यूआर कोड स्कैन कर डायल 112 पर दे सकेंगे सूचना डीजीपी। पुलिस मुख्यालय में डीजीपी अनुराग गुप्ता ने डायल 112 के प्रचार प्रसार को लेकर अधिकारियों के साथ बैठक किया। उन्होंने इसके सुचारू रूप से क्रियान्वयन व आम जनता के बीच प्रचार प्रसार कर जागरूकता व रिस्पॉन्स टाइम में और अधिक सुधार लाने के लिए आवश्यक दिशा निर्देश भी जारी किया है। उन्होंने Jharkhand पुलिस के स्तर से डायल 112 से संबंधित एक क्यूआर कोड का निर्माण कर सभी सार्वजनिक स्थानों तथा सभी पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर लगाने का निर्देश दिया है। इनमें ऑटो, पब्लिक बस सहित पार्क, स्कूल, कॉलेज आदि शामिल हैं। जहां छात्र छात्राओं का आना जाना है वहां क्यूआर कोड लगाए जाएंगे। इससे यह फायदा होगा कि कोई भी पीड़ित या पीड़िता संकट काल में उस क्यूआर को स्कैन कर डायल 112 पर पुलिस को समय से सूचना दे सकेंगे। चाईबासा में मलेरिया से इकतालीस छात्राएं बीमार, आठ पॉजिटिव। पश्चिमी सिंहभूम जिले के घोर नक्सल प्रभावित टोटो प्रखंड में अवस्थित मॉडल विद्यालय टोटो में गैर सरकारी संस्था एक्सपायर की ओर से संचालित आवासीय सेतु पाठ्यक्रम केंद्र में रह रही ड्रॉप आउट छात्राएं लापरवाही के कारण मलेरिया की चपेट में आ गई हैं। आरबीसी केंद्र में रह रहे 128 में से इकतालीस छात्राएं बुखार से ग्रसित हैं। एक साथ इतनी संख्या में बच्चे बीमार होने के बावजूद कुछ ही दूरी पर अवस्थित प्राथमिक उपचार केंद्र में लेकर जाकर किसी की जांच नहीं कराई गई। वहीं मंगलवार को गांव के विनोद लांगुरी ने पूर्व मुखिया बाबूराम लांगुरी को बच्चों के बीमार होने की सूचना दी है। पूर्व मुखिया ने सिविल सर्जन डॉक्टर जाहिर पाल को स्थिति से अवगत कराया तो सिविल सर्जन ने तत्काल एक चिकित्सीय दल को टोटो भेजा है। किसानों को कृषक पाठशाला में वैकल्पिक खेती की दे ट्रेनिंग मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री Hemant Soren की अध्यक्षता में मंगलवार को सिद्धू कान्हू कृषि एवं वनोपज राज्य सहकारी संघ लिमिटेड के निदेशक परिषद की तीसरी बैठक हुई। सीएम ने कहा कि Jharkhand में कृषि एवं वनोपज क्षेत्र में काफ़ी संभावनाएं हैं। इसे बढ़ावा देने के लिए सिद्धू कान्हू कृषि एवं वनोपज राज्य सहकारी संघ लिमिटेड का गठन हुआ है। सहकारी संघ की जानकारी किसानों तक पहुंचनी चाहिए ताकि वे इससे जुड़कर उत्पादों का लाभ ले सके। कृषक पाठशाला में वैकल्पिक खेती के लिए किसानों को ट्रेनिंग दे ताकि विपरीत हालात में भी खेती से जुड़कर वे आर्थिक रूप से मजबूत बने रहें। जेलों में उम्र कैद की सजा काट रहे तीस और कैदी होंगे रिहा मुख्यमंत्री। Jharkhand के cm Hemant Soren ने राज्य की विभिन्न जेलों में आजीवन कारावास की सजा काट रहे और तीस कैदियों को रिहा कराने की स्वीकृति दे दी है। Jharkhand मंत्रालय मंगलवार को Jharkhand राज्य सजा पुनरीक्षण परिषद की बैठक में विचार विमर्श के बाद उन्होंने यह निर्णय लिया है। परिषद की पिछली दो बैठकों में सड़सठ कैदियों की रिहाई के मामले अस्वीकृत कर दिए गए थे। इन पर दोबारा विचार किए गए। पिछली बैठक में मुख्यमंत्री ने उनचालीस कैदियों को रिहा करने के प्रस्ताव पर अपनी मंजूरी दी थी। धन्यवाद।